कि अग्याज सबसे पहले आपको दू चेस्ट करने उसके बाद आपको चार पर प्लेस करने हैं टूबार्टू में उसके उपर कोई से भी स्लैब और साइड से आपको नॉर्मल ब्लॉक प्लेस करके 19 ब्लॉक हाइट में जाना है जैसे मैं जा रहा हूं कि गश्चार प्लेस आप से 19 ब्लॉक हाइट जाने के बाद आपको यह स्लैब से टच जो हुए हम ब्लॉक उन्हें तोड़ देना है पूरी तरह से की यहीं से हम मॉप्स को मानेंगे अपने अपने उपर आके आपको 7 हर साइड से 7 ब्लॉक आगे करना है वाल वाले ब्लॉक को चारो तरफ कर लिया हूं यहां आपको इस प्लैटफर्म के साइड साइड दो ब्लॉक की वाल बनाना है वाल बनाने के बाद आपको इसको चारो ताफ से कनेक्ट कर देना है जैसे मैं कर रहा हूं इस से दूसरे साइड वाले वाल को जोड़ देना है और इसको अंदर से फि अब किसी भी एक कॉर्णर में आके यहां दो ब्लॉक हाइड बनाना है और उसे चारों तरफ से कवर कर देना है वाल बनाने के बाद यहां के इनके बीच में दो दो ब्लॉक वाटर डालने हैं दो दो बल्टी और उसके बाद यहां पर आपको ट्रैपड़र उपर के तरफ से लगा देना है कि अधर लगाने के बाद इस प्लैटफर्म के उपर आपको एक और प्लैटफर्म मनाने बस वाटर के उपर मद वानाना नहीं तो यह वर्क नहीं करेगा यह फाम और उसे अंदर से फिल भी कर देना कि जैसा आपको पूरी तरफ बना देना है इसके बाद कुछ यह ऐसा दीखेगा अब फिर से आपको किसी भी एक से डाने और तीन ब्लोक हाइड बनाके इस वाल को चारों तरफ से कवर कर देना है कि जाता से कवर करने के बाद आपको फिर से साइड में ट्रैपडर लगा देने और उसको वापस बंदू कर देने नीचे के जैसे कि ट्रैपडर लगाने के बाद आप चाहो तो इसको इस ऊपर वाले फ्लोर के जैसे एक और फ्लोर और या उससे ज्यादा फ्लोर भी बना सकते हो नहीं तो यहां से ऊपर सीधे किसी भी ब्लॉक से कवर कर देना हुआ कि उपर से कवर करने के बाद आप यहां पर टॉर्च लगा देना या फिर और स्पांडरेट ज्यादा बढ़ाने के लिए इस पर स्लैब लगा देना कि स्पांडरेट इसका काफी ज्यादा हो जाए झाल कर दो झाल कि स्पांडरेट ज्यादा एक बढ़ा देना है कि गैज़ा बनाए हाथ 15-20 मिनट ए-फक करूंगा और देखते हैं उसके बाद कितना लूट आएगा कि गैज़ा में तो इदर ए-फक कर लिया हूं 15-20 मिनट यहां पर काफी सारे मॉप स्पॉन हो गए हैं मैं इन्हें मार के देखता हूं कितना लूट मिलता है यह काफी ज्यादा है बस आप इसे लूटिंग 3 से मानना की ज्यादा लूट मिले झाल झाल सब्सक्राइब करें